भारत में हर साल 800 टन सोने की डिमांड होती है इसमें सिर्फ एक टन का उत्पादन भारत में होता है और बाकी एक्सपोर्ट किया जाता है चीन के बाद भारत में गोल्ड की सबसे ज़्यादा खपत होती है आजादी के समय यानी आज से 46 साल पहले 1947 में गोल्ड 89 रुपे प्रती 10 ग्राम था जो अब 2023 में 69,000 रुपे की पार पहुँच गया है भारत में सोरी की सबसे ज़्यादा तीन खदाने जारखंड में हैं वहीं दो खदाने करना टक और एक खदान उत्तरपदेश के सोन भद्र में है US Geological Survey के अनुसार धर्ती से अब तक 2,00,000 टन सोना निकाला जा चुका है और अब सिर्फ 50,000 टन ही बाकी है वहीं भारती भुवैग्यानिक सर्विक्षन के अनुसार भारत में धर्ती के अंदर 1 अपरेल 2020 तक फुल 5.86 टन सोना बचा है World Gold Council की एक रिपोर्ट कहती है कि भारत के घरों में 2019 में 25,000 टन से जादा सोना था वहीं 2021 के डेटा के मताबिक अमेरिका के सरकारी खजाने में 8,000 टन से जादा सोना है यानि यूएस के सरकारी खजाने से करीब 3 मुना जादा सोना हमारे घरों में रखा है वहीं मंदिरों में 20 सोने का विशाल भंडार है भारत के मंदिरों में 4000 टन से भी जादा सोना जमा है